Hello everyone, this is Mansi Singh from Mansi free classes. तो गाइस, आज का ये जो वीडियो सेशन होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल और इंटरेस्टिंग होने वाला है, बिकॉज आज के इस वीडियो में हम cbse का रिवाइज सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के लिए। मीन्स दैट जो आपका, आप सभी को पता होगा कोविड के थ्रू स्कूल और क्लासेस नहीं चल पा रही हैं, तो इसके, इसके लिए जो cbse का जो नया सिलेबस आया है उसमें कुछ चैप्टर्स जो हैं वो इस साल के लिए डिलीट कर दिए गए हैं। मतलब आपका जो सिलेबस है उसको थर्टी परसेंट रिड्यूस कर दिया गया है। तो अभी इस चैप्टर, इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगी कि आपको क्लास नाइन्थ में sst के रिगार्डिंग कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं एंड कौन-कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक देखिएगा। एंड हाँ, वीडियो देखने के पहले मैं आपको एश्योर कर दूं कि आप नाइन्थ में हैं तो प्लीज़ क्लास नाइन्थ की history, political science, geography and economics book लेके साथ में बैठिएगा, बिकॉज जो जो चैप्टर डिलीट हो रहे हैं मैं आपको बताते जाऊंगी, आप वो अपने बुक से क्रॉस करते जाइएगा एंड जो जो चैप्टर आ रहे हैं उसको टिक करते जाइएगा, जिससे आपको एग्जाम में कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो कीप वॉचिंग, स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्लास नाइन्थ में कौन सा ऐसा चैप्टर है जो बिल्कुल भी हमारा इस साल के लिए सिलेबस से बाहर हो गया है। मतलब इस साल हमको कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो बिल्कुल भी नहीं पढ़ने, हमारे एग्जाम में भी नहीं आने वाले। तो चलिए देखते हैं। पहले तो एक चीज़ आप ये देख लीजिएगा कि जो हमारी चार यूनिट होती हैं क्लास नाइन्थ में, आप एट्थ से पास आउट होके आए हो नाइन्थ में, तो आपको पैटर्न पता होना चाहिए कि sst का क्या पैटर्न होता है। बेटा sst में चार बुक्स आपकी लगती हैं, history, geography, economics and political science. History यानी कि यूनिट वन, ज्योग्राफी यूनिट टू और पॉलिटिकल साइंसेज ऑफ हमारा यूनिट थ्री एंड इकोनॉमिक्स यूनिट फोर, और चारों से ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का आता है। तो बेटा जो हिस्ट्री है इस बार का पेपर पैटर्न देख लो आप। सेक्शन टू जो लिवलीहुड, इकोनॉमिक्स एंड सोसाइटीज है उसमें से forest society and colonialism, pastoralist in the modern world, इन दोनों में से आपको कोई एक चैप्टर पढ़ना है, एक चैप्टर का रिवीजन करना है अच्छे से आपके एग्जाम के लिए। एंड हाँ, जब भी ये वीडियो देख रहे हो उससे पहले आप हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स की बुक लेके साथ में बैठो। जो चैप्टर्स मैं डिलीट कर रही हूँ उसको आप काट दीजिए और जो चैप्टर मैं अभी बताऊंगी आप उसको टिक कर लीजिए। मीन्स दैट टिक वाला पोर्शन आपके एग्जाम में आएगा, डिलीटेड पोर्शन आपके एग्जाम में नहीं आएगा। और ये जो, अ, बोर्ड पे लिखा हुआ है ये सारे डिलीटेड चैप्टर्स हैं। तो वन बाय वन हम हर एक से देखेंगे कि कौन से पार्ट में कौन कौन से चैप्टर डिलीट हुए हैं। इज दैट क्लियर? तो चलिए ज्योग्राफी से बेटा हमारा ज्योग्राफी से ड्रेनेज चैप्टर नहीं आएगा, मीन्स ड्रेनेज का थ्योरी पोर्शन बिल्कुल भी नहीं आएगा। थोड़ा सा जो भी आएगा वो मैप पोर्शन आएगा, तो मैप आई थिंक आप कवर करिएगा। और बाकी जो थ्योरी बहुत लेंदी चैप्टर होता था out of the syllabus. अब पॉपुलेशन आएगा यूनिट थ्री यानी कि पॉलिटिकल साइंस से हमारा जो चैप्टर नंबर टू आपका कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन है। कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन में आपको साउथ अफ्रीका का जो केस था वो बिल्कुल भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, because it is deleted from your syllabus. And chapter five democratic rights, entire chapter ये आपके सिलेबस से डिलीट हो गया है, इसको आपको नहीं पढ़ना है बिल्कुल भी। इकोनॉमिक्स में बेटा जो चैप्टर नंबर फोर है फूड सिक्योरिटी इन इंडिया, ये भी चैप्टर आपके सिलेबस से डिलीट हो गया है। तो अभी आप देखो कि one two three four five six seven, seven means ये वन, यानी कि टोटल आपके छह चैप्टर आपके इंटायर sst से डिलीट हो गए हैं, means it means a lot, ठीक है। अब आपको मैं बता दूं कि आपको पढ़ना क्या है हिस्ट्री में, आप अपनी बुक देखिएगा। हिस्ट्री में चैप्टर नंबर वन टू थ्री पढ़ना है आपको, मीन्स द फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ना है, socialism in Russia and revolution पढ़ना है, and Nazism and the rise of Hitler पढ़ना है, ठीक है। और फॉरेस्ट सोसाइटी एंड कॉलोनियलिज्म और pastoralist in the modern world में से चॉइस है, इन दोनों में से कोई एक चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। अब हम बात करेंगे ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी चैप्टर नंबर वन आपका होगा India size and location, book में देखिए इंडिया साइज एंड लोकेशन होगा, वो पढ़ना है आपको, मार्क करिए उसको। चैप्टर नंबर टू होगा आपका, अ, फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया, उसको मार्क कर लीजिए, उसको भी पढ़ना है। चैप्टर थ्री आपका ड्रेनेज था, बहुत लेंदी चैप्टर हुआ करता था, आउट ऑफ द सिलेबस, लेकिन हाँ मैप पोर्शन मिस मत करिएगा, मैप पोर्शन हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे आगे की वीडियोस में, तो उसको मार्क कर ले, मार्क करके आगे लिख लीजिए ओनली मैप, ठीक है। और चैप्टर फोर जो आपका हुआ करता था क्लाइमेट, क्लाइमेट भी आपको पढ़ना है। चैप्टर फाइव नेचुरल वेजिटेशन वाला है, उसको भी हम कवर करेंगे। एंड चैप्टर सिक्स जो था हमारा population is out of the syllabus, ठीक है। तो हिस्ट्री हो गई, ज्योग्राफी हो गई। अब हम बात करते हैं पॉलिटिकल साइंस। पॉलिटिकल साइंस की पहला चैप्टर आपका होगा what is democracy and why democracy, ये इंटायर चैप्टर आपको पढ़ना है। सेकेंड चैप्टर है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन। कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन में जो साउथ अफ्रीका वाला केस है उसको आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। थर्ड चैप्टर है आपका इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, आपको वो पढ़नी है। चैप्टर नंबर फोर है आपका वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन, वो पढ़ना है। चैप्टर फाइव है आपका democratic rights, out of the syllabus, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। इकोनॉमिक्स की बात करें तो इकोनॉमिक्स में टोटल चार चैप्टर हैं आपके। फर्स्ट चैप्टर आपका था the story of village Palampur, entire chapter आपको पढ़ना है। Second chapter people as a resource, पूरा पढ़ना है। Third chapter poverty as a challenge, पूरा पढ़ना है।
Fourth chapter food security in India बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। तो ये थे बेटा आपका रिवाइज सिलेबस मैंने आपको बता दिया कि हिस्ट्री sst में आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ना है और कौन कौन से चैप्टर नहीं पढ़ना है, दोनों मैंने बता दिया। साथ में ही डिस्क्रिप्शन आप मेरा ज़रूर देखिएगा, उसमें मैंने एक लिंक अटैच की है जिसके थ्रू आप वेबसाइट के थ्रू जाके आप चेक कर सकते हो कि कौन कौन से चैप्टर्स आपको डिलीट हुए हैं एक्चुअल में और कौन कौन से चैप्टर आपके कोर्स में आने वाले हैं। अगर आपने मार्क नहीं किया तो आप वहां से देख के अपने बुक में मार्क कर लीजिएगा। एंड हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, क्योंकि बहुत बड़ी खुशखबरी दी है, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड हाँ, साथ में bell icon प्रेस कर दीजिएगा, जो, जो कि मेरी जो भी वीडियोस आएगी उसकी रिसेंट अपडेट आपके पास पहुंच जाएगी। तब तक stay at home stay safe. बहुत जल्द मिलेंगे क्लास टेंथ के रिवाइज सिलेबस के साथ। Thank you so much.